उत्तर प्रदेश में लोग अवैध शराब की निर्माणशाला संचालित कर दो वक्त की रोटी कमा रहे हैं। उत्तर प्रदेश आंसू टपक जाते हैं उत्तर प्रदेश की दीन दशा देखकर, किंतु यकीन नहीं होता देश की स्थिति इतने निम्न स्तर पर भी पहुंच सकती है कि लोगों को अवैध नशे का कारोबार संचालित कर दो वक्त की रोटी जुटाने पर मजबूर होना पड़ रहा है। लोग गरीबी, तंगहाली, बेरोजगारी से इतने परेशान हो चुके हैं कि अब उनके परिवार को दो वक्त की रोटी जुटाना भी मुश्किल हो गया है, जिसके चलते देश के अनेक लोग आपराधिक प्रवृत्ति को अपनाकर अवैध शराब जैसे घातक नशे के कारोबार को अंजाम देकर दो वक्त की रोटी जुटाते देखे जा रहे हैं। ऐसा ही नज़ारा देखने को मिलता है बुंदेलखंड के हमीरपुर महोबा सहित उत्तर प्रदेश के विभिन्न जनपदों में, जहां आए दिन अवैध शराब कारोबारियों के पकड़े जाने के मामले प्रकाश में आ चुके हैं। उत्तर प्रदेश की सक्रिय पुलिस द्वारा इन अवैध कारोबारियों पर आवश्यक विधिक कार्यवाही भी की गई, किंतु केंद्र सरकार व राज्य सरकार की लाख कोशिशों के बावजूद भी शराब के अवैध कारोबार की गति का सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा। लोग अपने घरों में गोपनीय तरीके से अवैध कच्ची शराब के कारोबार को संचालित करके जीविका चलाते लगातार देखे जा रहे हैं, जिसका सच कई बार पुलिस के समक्ष उभर कर सामने आ चुका है। आपको बता दें कि क्षेत्र में अवैध शराब का कारोबार संचालित होने की वजह से लोग निरंतर शराब के नशे की लत का शिकार होते जा रहे हैं। जब ये लोग नशे रूपी मतवाले घोड़े पर सवार हो जाते हैं तो यही लोग चोरी, लूट, हत्या, दुष्कर्म, असलहा तस्करी व नशीले पदार्थों की तस्करी जैसे संगीन आपराधिक वारदातों को भी अंजाम देने से नहीं चूकते। ऐसा ये इसलिए करते हैं, आपको ज्ञात हो, जब ये नशे की लत के शिकार हो जाते हैं तो ये भुखमारी की कगार पर पहुंच जाते हैं और फिर इन्हें एक तरफ परिवार के भरण पोषण का दबाव, दूसरी तरफ नशे की लत की पूर्ति की चिंता। फिर क्या ऐसी स्थिति में कुछ लोग तो दूर दराज के शहरों में ईंट भट्टा के लिए चले जाते हैं तो कुछ लोग आत्महत्या तक कर लेते हैं। आपराधिक प्रवृत्ति की सीढ़ी पर चढ़कर करोड़पति बनने का ख्वाब देखते हुए आपराधिक प्रवृत्ति को रोजगार कमाने का अनुपम साधन मान बैठते हैं। कानून के चक्कर में फंसकर इनका हंसता खेलता जीवन बर्बाद हो जाता है। अधिकांश जीवन इन्हें जेल में ही गुजारना पड़ता है। आज के समय निरंतर अपराधियों की गिरफ्तारी व जेल भेजे जाने का सिलसिला लगातार जारी है। इस दौरान इनके बच्चे शिक्षा से कोसों दूर चले जाते हैं। फिर कुछ बच्चे तो बाल मजदूरी करते देखे जाते हैं तो कुछ बच्चे आपराधिक प्रवृत्ति में संलिप्त हो जाते हैं। इन हालातों का देश पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, सोचकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं। फिलहाल कुछ भी हो, यदि अवैध शराब के कारोबार पर अतिशीघ्र लगाम लगाते हुए बेरोजगारी मिटाने के ठोस कदम नहीं उठाए गए तो आपराधिक प्रवृत्ति में लोगों की संलिप्तता कभी भी नहीं रुक पाएगी।
हम देख रहे हैं आप लोग इस तरीके से अवैध शराब बना करके अपने पेट के लिए दो वक्त की रोटी कमा रहे हैं।
हम्म।
ये क्या है? क्यों करना पड़ रहा है ऐसा? क्या हम आपकी मजबूरी को जान सकते हैं?
तो क्या करें सर? हार में आ रही नहीं है घर में मरी नहीं है। बूढ़ा आदमी हैं, पेट के लिए कुछ तो करना पड़ता है।
तो सरकार द्वारा कोई मदद नहीं मिलती है?
ना कुछ मदद नहीं है।
कछु सब मदद नहीं मिलती है।
कोई मदद नहीं है सरकार
अच्छा अच्छा। और इससे लगभग कितना कमा लेती होंगी आप लोग?
अब सर कुछ नहीं है। पेट चलता है और खर्च चलता है।
अच्छा अच्छा। तो ये ये धंधा आप लोग पेट के लिए करते हैं, दो वक्त की रोटी के लिए।
क्या हो कुछ नहीं। और काहे कि पेट ना हो सर तो कुछ न करें।
खेती वेती तो कुछ है नहीं है आपके पास?
कुछ नहीं।
अच्छा अच्छा। लगभग यहाँ कितने लोग ऐसा काम करते होंगे पेट के लिए?
बहुत सी लोग हैं बहुत सी लोग हैं।
अच्छा, करते रहते हैं, अपना पेट चलाते हैं इसको करके।
हाँ चलाते हैं।
और यहाँ गरीबी ज़्यादा है क्या इस क्षेत्र में?
और सर गरीबी ना होते तो करें क्या खिलाना है? हम्म?
अच्छा अच्छा।